पिरामिट्स गर के ऑफिस के या जमीन जो हमारी जमीन होती है या खेत जो जिसमें हम फसल हुगाते हैं वहाँ का वास्तु दोस्त दूर करता है पिरामिट्ट देखे पिरामिट्ट के खासियत होती क्या है यह जो tip है इस tip पर cosmic energy connect होती है और इस pyramid के power के हिसाब से दूरी तक जहां भी रखेंगे उतनी दूरी तक वो energy फैल आएगा और उस energy के फैलने से उतनी दूर की negativity remove होगी, positivity बढ़ेगी यह pyramid के बारे में मैंने पहले बता दिया है अब चुकि इसमें 8 खांचे होते हैं यानिके इस तरह से 1,2,3,4,5,6,7,8 अब यह जो pyramid बना हुआ है यहाँ पे यह जो बना हुआ है देखिए 1,2,3,4 इस तरह से अनेको यहाँ पे save बने हुए है यह save यानिकी pyramid के save है जब इतने pyramid के save बन जाते है यहाँ भी इसी तरह से pyramid के save बने हुए है यह सब इस pyramid की power को कई गुना बढ़ा देते हैं अब जब हम पीछे जाते हैं अब यहाँ भी देखिए pyramid पहले आगे देख लीजे तीन पिरामिड यहाँ बने इन में भी इस तरह के खाचे बने हुए हैं ये सब साइंटिफिक तरीके से भी बनाये जाता है spiritual method तो इसके अंदर है cosmic energy तो natural ये observe करेगा लेकिन जब इसको design के जाता है बनाये जाता है तो उस समय इस पिरामिड की power को बढ़ाने के लिए ये सब तरीके यूज किये जाते हैं पीछे देखी ये जो आपका point बना हुआ है बिल्कुल round में ध्यान से देखी जो circle बना हुआ है ये हमारे पिरामिड की power को और कई गुना बढ़ा देते हैं अब चुकि ये golden pyramid है इसके पहले हमने white pyramid के बारे में बताया था अब ये golden pyramid है golden pyramid की power white pyramid की power से ज़्यादा होती है क्यों होती है कि white color जो universe में है वो white pyramid यूज करता है यानि कि observe करता है और फैलाता है चुकि ये अपने आप में बहुत powerful है बट जो golden energy है golden color है universe का वो color उसे भी ज़्यादा powerful होता है चुकि universe में unlimited color है आप जितने भी color बनाना चाहें बन जाएगा limited नहीं है unlimited है और उसी तरह से हमारे body के अंदर भी unlimited चक्रा है लेकिन universe में जो seven color हम catch करते हैं seven color से हम अपने काम करते हैं और हमारे body के अंदर जो seven chakra है crown chakra, third eye chakra, throat chakra, heart chakra, solar plexus, sacral chakra and base of the spine जो tail bone का point होता है उसके point पर हमारा root chakra होता है इन सारे 7 चक्रों के color अलग अलग होते हैं जैसे root chakra का red color, sacral chakra का orange color, solar plexus का yellow color, hard chakra का green color, throat chakra का blue color, और इसका indigo color, third eye का indigo color and इसका हमारा जो crown chakra होता है इसका bangani जिसको कहते हैं ठीक है यहने कि jamuni color जिसको हम violet color कहते हैं jamuni color, violet color और यह हमारा हो गया bangani color यह bangani color यह हुआ bangani in the sense की sky blue जिसे हम third eye पे रखते हैं तो यह 7 color हुए और इस 7 colors से हम अपने 7 चकरों को cleanse करते हैं, heal करते हैं balance कत्रें, charge करते हैं रेकी में, pranic healing में इन colors का use किया जाता है लेकिन जब हम वास्तु के दुनिया में, वास्तु की दुनिया में कदम रखते हैं और pyramid की दुनिया में कदम रखते हैं तो यहां पर जो pyramids होते हैं, उन pyramids के अलग-अलग colors होते हैं crystal pyramids भी होता है, wooden pyramids भी होता है, plastic pyramids भी होता है अलग-अलग, gold का भी pyramids बना सकते हैं आप iron यानि लोहे का भी pyramids, teen का भी pyramids, कागज का भी pyramids बना सकते हैं उन सारे पिरामिड के अपने काम होते हैं आपने देखा होगा कि मंदिर के उपर भी जो वो गुम्बत बनता है पिरामिड के सेप में वो भी पिरामिड का ही काम करता है आप अपने घर के उपर पिरामिड का सेप दे सकते हैं वाजे के गेट के ऊपर इटे से ही बनवा कर वो पिरामिड का सिफ दे सकते उससे भी एनर्जी आती है, सबकी अपनी अलग पावार होती है, लेकिन कॉस्मिक एनर्जी यूज़ होता, जैसे हम इस संसार में, हम सभी इंसान अलग अलग तरह से अपनी जिंदगी जी रहे हैं, यानि कि कोई गायकार है, कोई संगितकार है, कोई फाइटर है, कोई एक्टर है, कोई राइटर है, कोई मोटिवेटर है, कोई हीलर है, कोई किसान है, कोई शॉपकीपर है, या कोई लेबर है, कोई रिक्षवाला है, कोई ड्राइबर है, कोई मालिक है, कोई नोकर है, सबकी अपने अलग-अलग quality है अलग-अलग quality के हिसाब से अलग-अलग तरीके से जिन्दकी जी रहे हैं लेकिन हैं सभी इस word के अंदर universe के अंदर पर सभी अपने capacity के हिसाब से जितना जो capacity यूज करता है जितनी जो अपने mind power को यूज कर पता उतना ही उसको मिलता है और उसकी हिसाब से अपनी जिन्दकी जीता है कोई गरीबी में कोई अमीरी में कोई बीमार कोई स्वस्त कोई हंसते हुआ कोई रोता हुआ कोई दुखी है कोई खुश है इस तरह से सभी के अपनी जिन्दकी चल रही है अब पिरामिट्स भी इसी दुनिया का एक पार्ट है और इसमें भी जो colors अलग-अलगते हैं और जो अलग-अलग metal पे बने होते हैं वो अलग-अलग metal के अलग-अलग quality होती है तो मैंने इस पिरामिट के बारे में इस तरह से आपको detail बताई इसको घर के अंदर कैसे रखा जाता है दूसरी दूसरी वीडियो में बताईए डिस्किस्सम ने जाहिए उसकी link open करिए और उसमें सब मिल जाएगा कि कैसे इन पिरामिट्स को कहा कहा रखते हैं जैसे कि मिट्टी के अंदर भी ब्रह्मस्थान पे घर के अंदर रख सकते हैं इशान कोड पे रख सकते हैं या आप घर के दर्वाजे पे गेट पर रख सकते हैं या आपने गाड़ी के अंदर कार के अंदर रख सकते हैं या आपने सीट के अंदर नीचे रख सकते हैं या आप जहां पर office है, आपका office में रख सकते हैं, आप खेत के अंदर भी रख सकते हैं, खेत में जाईए, जब खेत के 20 वाले center पर कम से कम 3-4 फिट नीचे खोद के पिरामिट्स लगा दिजिए, और पिरामिट्स लगा दिजिए, आपकी फसल बहुत अच्छी होने वाली है, हर कोई इस पिरामिट्स को यूज़ कर सकता है, और इसका benefit उठा सकता है, क्योंकि यह वास्तु दोष दूर करता है, राइट, थैंक यू,